आमिर खान अपना ही थूक चाटने को मजबूर हो गए हैं। लाल सिंह चड्ढा को शर्म से बचाने के लिए आमिर हर हथकंडा अपना रहे हैं। नाक ना कट जाए इसलिए बार बार लोगों को ये बताया जा रहा है कि लाल सिंह चड्ढा ने भले ही भारत में अच्छा कलेक्शन ना किया हो, लेकिन विदेशों में इसे लोग खूब पसंद कर रहे हैं। इस बीच पिछले दिनों खबर आई थी कि आमिर नेटफ्लिक्स को अपनी फिल्म बेचना चाहते हैं। इसके लिए आमिर ने 150 करोड़ रुपए की डिमांड भी की थी, लेकिन नेटफ्लिक्स ने आमिर को दो टूक जवाब देते हुए कहा था कि वो फिल्म सिर्फ 50 करोड़ रुपए में ही खरीदेंगे, क्योंकि इसका डिब्बा गोल हो चुका है। आमिर जिद पर अड़े रहे और उन्होंने ये डील कैंसिल कर दी। इसके बाद आमिर ने दूसरे ओटीटी प्लेटफॉर्म से बातचीत की, लेकिन इस फिल्म के लिए कोई सही दाम देने को तैयार नहीं हुआ। अब खबर आई है कि आमिर ने अपने घुटने नेटफ्लिक्स के आगे ही टेक दिए हैं और वो अपनी फिल्म 90 करोड़ रुपए में बेचने को तैयार हो गए हैं। Bollywood हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक नेटफ्लिक्स को इस डील में फायदा नजर आया, क्योंकि आमिर की फिल्में विदेशों में ज्यादा पसंद की जाती हैं और नेटफ्लिक्स के पास दुनिया भर की ऑडियंस है, इसलिए नेटफ्लिक्स ने खुशी-खुशी से ये डील कर ली। लेकिन इससे आमिर को पूरे 60 करोड़ रुपए का घाटा हुआ है। इसके अलावा नेटफ्लिक्स ने कहा है कि वो रिलीज डेट के 8 हफ्ते बाद ही फिल्म को नेटफ्लिक्स पर डाल देंगे, जिसके लिए आमिर ने दिल पर पत्थर रखकर हाँ भी कह दी है। जबकि पहले आमिर इस बात पर अड़े थे कि फिल्म को 6 महीने बाद ही नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया जाए। लाल सिंह चड्ढा अब कई सिनेमा हॉल से उतर भी चुकी है। बॉक्स ऑफिस पर यह अपनी अंतिम सांसें ले रही है और अब ऐसे में आमिर फटाफट जो कमाना चाहते हैं वो कमाई कर रहे हैं। हालांकि 300 करोड़ में बनी लाल सिंह चड्ढा जैसे तैसे अपनी लागत निकाल ही लेगी, लेकिन ये प्रॉफिट नहीं कमा पाएगी। जो फिल्म पर सालों की मेहनत है वो सारी बेकार चली जाएगी। फिल्म तो मुनाफा कमाने के लिए ही बनाई जाती है, ना कि लागत निकालने के लिए। आमिर की ये लगातार दूसरी फ्लॉप फिल्म हो गई है। इस वक्त आमिर जिस दौर से गुजर रहे हैं, शायद उतने बुरे दौर से कोई दूसरा स्टार नहीं गुजर रहा होगा। फिलहाल आमिर के लिए आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।